सर हमने अब तक ये तो देख लिया कि अगर मैनेजमेंट मान जाती है और वो अपने FS को अमेंड कर लेती है तो मुझे क्या करना है। पर अब ये देख लेते हैं कि what if management इनकार कर दे, मैनेजमेंट नहीं माने, वो बोली जाओ कि भाई मैं FS को अमेंड नहीं कर रही, तो फिर आपने क्या करना है ज़रा उसको देख लेते हैं। पर उसको देखने से पहले आप ज़रा लॉजिकल बात मेरी सुने कि अगर मैं ये कहूँ, अगर मैं ये कहूँ कि भाई आपने लेट से रिपोर्ट साइन कर दी है, आपने रिपोर्ट साइन कर दी है, ऐसा ही है, और रिपोर्ट साइन करके आपने सामने वाले को दी नहीं है, अपने पास ही रखी हुई है, यानी आपने रिपोर्ट साइन कर ली, आपने अपने पास रखी हुई है और सामने वाले को नहीं दी, सामने वाले को नहीं दी मतलब मैनेजमेंट के पास वो रिपोर्ट गई ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे? जब आपको इवेंट पता लग गया तो लॉजिकल सी बात है आप उस पेज को फाड़ के फेंकेंगे और सिंपली एक काम करेंगे, एक अमेंडेड ऑडिट रिपोर्ट इशू करेंगे और वो आपका जो ओपिनियन है वो मॉडिफाई हो जाएगा बेस्ड ऑन के इफेक्ट मटीरियल है, परवेजिव है, जो भी है। क्यों? क्योंकि सर आपके पास रिपोर्ट है ना, वो मान नहीं रहा है तो मैं क्या करूँगा सर, मैं अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई कर दूंगा, अपनी ओपिनियन को मॉडिफाई कर दूंगा, that's it. पहली चीज़ के लिए तो देखिएगा वो कहता क्या है, वो बोलता है if management does not amend the financial statements the auditor shall, if the auditor's report has not yet been provided to the entity, the auditor shall modify the opinion as required by ISO 705. It can be sir qualified, it can be adverse, it can be anything. क्यों? क्योंकि डिपेंड करता है हालात वाकयात के ऊपर कि अगर वो इवेंट जो एडजस्टिंग इवेंट जिसको मैं कह रहा था या व्हाटसोएवर डिस्क्लोजर था जिसको मैं कह रहा था वो आपकी नज़र में परवेजिव भी है तो आप फिर एडवर्स दे देंगे। क्योंकि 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 सर आप कह रहे हैं कि वो मैटर जो है वो सिर्फ मटीरियल नहीं बल्कि परवेजिव भी है। आगे फिर मैंने कहा if the audit report has already been provided to the entity, अगर मैं ऑलरेडी ऑलरेडी एंटिटी को ऑडिट रिपोर्ट प्रोवाइड कर चुका हूँ तो फिर मैं क्या करूँगा सर, मैं फिर सिंपल सी बात है उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई इसको सही कर लो। आए देखते हैं, the auditor shall notify the management and unless all of the those charged with governance are involved in management. अगर मैनेजमेंट अलग है, those charged with governance अलग है और वो मैनेजमेंट के कामों में इन्वॉल्व नहीं थे तो उनको भी बताऊंगा। Not to issue the FS to third parties before the necessary amendments have been made. यानी वो क्या ही रहा है कि भाई आप प्लीज़ इसको आगे किसी थर्ड पार्टी को इशू नहीं कीजिएगा जब तक ये FS सही नहीं हो जाते। देखो लॉजिकल सी बात है ना, मैंने कहा कि भाई मुझे कोई सब्सिक्वेंट इवेंट पता लगा, कब पता लगा सर, मेरी रिपोर्ट इशू होने के बाद, यानी रिपोर्ट डेट के बाद। अब रिपोर्ट डेट के बाद मुझे पता लगा, पर अगर यही चीज़ मुझे रिपोर्ट डेट पे पता होती तो that would have caused auditor to amend the audit report जो कि उस FS पे दी गई है, उस वाले पीरियड के ऊपर दी गई है। ये बात क्लियर है? अब आगे सुनिएगा। फिर वो कहता ही है कि भाई अगर रिपोर्ट साइन करके तुमने अपने पास ही रखी हुई है, उसको नहीं दी है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि वो चेंज नहीं कर रहा था FS को, तो आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट मॉडिफाई करके दे देंगे, अपने ओपिनियन को मॉडिफाई करके दे देंगे। फिर वो कहता ही है कि भाई दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप रिपोर्ट दे चुके हैं और अभी आपके FS इशू नहीं हुए, इशू मतलब पब्लिक में नहीं गए, तो आप बस सिंपली ये काम ये करेंगे, उसको बोलेंगे कि भाई नोटिफाई करेंगे कि देखो मुझे ये मसला पता है, आपको ये आगे इशू नहीं करना, मैं आपको अभी से ही बता रहा हूँ। और what if, what if अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फिर भी इशू हो जाएं विदाउट the necessary amendments, तो ऑडिटर फिर अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा ताकि उस FS के ऊपर रिलायंस ना ली जाए, लोगों की अटेंशन में लेके आएगा। अब कैसे, अब ज़ाहिर सी बात है, अब ये डिपेंड करता है, प्लीज़ सुनिएगा, अब ये डिपेंड करता है कि कौन कौन से कोर्स ऑफ एक्शन होंगे। Let's say auditor ये कर सकता है कि जब एजीएम में उसको इनविटेशन जाएगा तो एजीएम में जाकर डिस्क्लोज कर दे, बोल दे कि भाई इसके अंदर मसला है, मैंने आपकी दोस्त शावित गवर्नेंस को मैनेजमेंट को कहा, उन्होंने फिर भी इशू कर दी है। आप हो सकता है कि भाई अपनी गवर्निंग बॉडी को इन्वॉल्व करें, सही जी, जैसे कि आई कैप, आप SECP को बोल सकते हैं कि भाई देखो ये मसला है, मैंने बोल दिया, देखें ये कर नहीं रहे। आपके पास भी FS आएंगे तो आप भी मोहतात रहिएगा, क्योंकि आपके पास भी FS जमा होते हैं। तो सर समझने की बात यह है, समझने की बात यह है कि अगर मुझे कोई ऐसा फैक्ट पता लगे जो मेरी ऑडिट रिपोर्ट के डेट के बाद पता लगे, जो कि मुझे रिपोर्ट दिन पे पता होता तो मैं अपनी ऑडिट रिपोर्ट को अमेंड कर देता, अगर तो मैनेजमेंट उसको सही नहीं करती। तो यही तो हुआ है यहाँ पे कि if management does not amend the financial statements तो फिर ऑडिटर क्या करेगा भाई, अगर रिपोर्ट आगे इशू नहीं की थी, उसने साइन करके अपने पास रखी हुई थी, फाड़ के फेंकेगा, अपने ओपिनियन को मॉडिफाई करके दे देगा। दे दी थी, मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करेगा, उनको नोटिफाई करेगा, आपने आगे इसको पब्लिक नहीं करना है। तीसरी चीज़, फिर भी पब्लिक हो गया तो फिर आपने कुछ नेसेसरी एक्शंस लेने हैं to prevent reliance on those FS, क्योंकि उसमें मसला है। I hope this is clear. Sir ये तो कहानी हो गई कि अगर आपको कोई फैक्ट पता लगा रिपोर्ट डेट के बाद बट FS के मार्केट में जाने से पहले। अब अगर हम इसके चंक्स बनाएं तो लॉजिकली सोचें, आपके ऊपर क्या जिम्मेदारी थी कि ईयर एंड के बाद यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स डेट के बाद और आपकी ऑडिट रिपोर्ट के दिन तक जितने भी इवेंट्स होंगे, सब्सिक्वेंट इवेंट्स, जिसकी एडजस्टमेंट दरकार होगी, जिसका डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड होगा, वो हो गया हो उस FS के अंदर जिसके आप रिपोर्ट इशू कर रहे हैं। पहला तो ऑब्जेक्टिव ये है। अच्छा, फिर दूसरा बोलता ये है कि भाई अगर चलो सही है, वहां तक कुछ नहीं हुआ, रिपोर्ट साइन हो गई, तो देखो रिपोर्ट के बाद और आपके FS इशू होने से पहले कोई इवेंट पता लगे तो क्या करना है वो सिखा दिया। अब ये देख लेते हैं कि अगर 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 फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी मार्केट में इशू हो गए और फिर तुम्हें कुछ पता लगे, एक फैक्ट पता लगे, और वो फैक्ट तुम लोगों को पता होता कब? सर जब आप रिपोर्ट साइन कर रहे थे तो that would have cause you to amend the audit report. तो इस केस के अंदर क्या करना है तो आप वो देख लेते हैं। फिर रिपीट कर रहा हूँ तीन चीज़ें। पहली जिम्मेदारी क्या थी? फाइनेंशियल स्टेटमेंट डेट के बाद और सर ऑडिट रिपोर्ट के दिन तक आप कुछ नेसेसरी प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, जिसमें मैंने कहा था इंक्वायरी ऑफ द मैनेजमेंट होगी, सही जी, आप मैनेजमेंट का प्रोसेस समझेंगे और मैनेजमेंट का वो प्रोसेस समझेंगे कि भाई मैनेजमेंट ने खुद क्या प्रोसेस लगाए हुए हैं, क्या प्रोसेस प्लेस इन किए हुए हैं, just to make sure, just to make sure कि सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई भी हो जाए और वो अकाउंट फॉर डिस्क्लोज भी हो जाए अगर उसको होना चाहिए। I hope this is clear. फिर हमने कहा था भाई सब्सिक्वेंट जो मीटिंग्स होती हैं उसके minutes of the meetings read कर लूँगा, इंटरिम FS देख लूँगा, रिटन रिप्रेजेंटेशन ले लूँगा। वो सारे पैंतरे अपना के भी अगर रिपोर्ट साइन हो गई है, उसके आगे की कहानी बढ़ गई है, तो क्या करना है वो भी सीख लिया। अब सीखेंगे FS भी इशू हो गए, फिर पता लगा फिर क्या करना है वो सीखते हैं। आ जाएं। तो मैंने ये कहा सर कि अब facts become known to the auditor after financial statements have been issued. यानी सर आप ये देखें, मैंने अब एग्जाम्पल कॉल टुगेदर आगे लेके आ गया हूँ। ये मेरा ईयर एंड है जिस पे मैं रिपोर्ट दे रहा हूँ। रिपोर्ट डेट है मार्च तीन दो हज़ार तेईस, FS की इशू डेट है मार्च इकतीस दो हज़ार तेईस और मुझे पता लगा पहली अप्रैल दो हज़ार तेईस को, यानी FS के मार्केट में चले जाने के बाद। ये भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, but you need to look at at very clearly और बहुत ही फोकस होकर देखिएगा इधर। अच्छा, मैंने ये कहा अगर ये मैटर मुझे पता होता ऑडिट रिपोर्ट डेट पे तो मैं रिपोर्ट को क्या कर देता, मॉडिफाई कर देता। बात अभी भी वही है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है रिपोर्ट दिन पे अगर मुझे पता होता तो मैं ऐसे ही थोड़ी ना जाने देता अगर मैनेजमेंट सही नहीं करती। तो इस केस में भी कहानी वही है कि जब आपको फैक्ट पता लगा तो आप ये डिस्कस करेंगे मैनेजमेंट और दोषा विद गवर्नेंस से। पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ आप डिटरमाइन करेंगे, आप डिटरमाइन करेंगे कि वेदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर अमेंडमेंट रिक्वायर्ड है या नहीं है, FS के अंदर अमेंडमेंट रिक्वायर्ड है या नहीं है। वही वाली कहानी कि भाई एक इवेंट है, या तो वो एडजस्टिंग होगा या तो नॉन एडजस्टिंग होगा। अगर नॉन एडजस्टिंग होगा तो हो सकता है डिस्क्लोजर देना हो। तो वही चीज़ जो आपने पहले की थी वो वापस से करेंगे और फिर मैनेजमेंट को बोलेंगे कि भाई इसको सही करो। मैनेजमेंट को बोलेंगे आप इसको सही करो, आप किस तरीके से इसको एड्रेस करना चाहते हैं। देखो ये लिखा हुआ, if so how management intends to address the matter in the FS। क्या वो अकाउंट फॉर कर रही है, क्या वो डिस्क्लोज कर रही है। चलो अब मैं कह रहा हूँ उसमें भी दो केसेस बनाओ कि अगर वो, अगर वो अमेंड कर ले फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो ऑडिटर क्या करेगा? पर एक बात सीखिएगा, इसमें दो एडिशनल स्टेप्स हैं, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। सुनिएगा फोकस के साथ। पहली चीज मैंने ये कहा कि सर अगर मैनेजमेंट अमेंड करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो ऑडिटर क्या करेगा? सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज वो ये करेगा, नेसेसरी प्रोसीजर्स परफॉर्म करेगा जो कि अमेंडमेंट पे करने चाहिए, जो कि अमेंडमेंट पे करने चाहिए। अब वो क्या प्रोसीजर्स हो सकते हैं, ज़रा फोकस होके इधर देखिएगा। भाई मैंने कहा कि एक डिस्क्लोजर जाना चाहिए था एक कंटिजेंसी के ऊपर जो आपको बाद में पता लगी है, तो आप सिंपल क्या करेंगे, वो कंटिजेंसी उठा के रीड करेंगे और जो लॉयर की कंफर्मेशन होगी उससे फैक्ट्स एंड फिगर्स को मैच कर लेंगे। अगर कोई एडजस्टमेंट रिक्वायर्ड थी तो प्रोविजन की अमाउंट को चेक कर लेंगे कि क्या वो प्रोविजन सही बुक हुआ या नहीं हुआ, प्रॉफिट उससे कम हुआ या नहीं हुआ, ईपीएस सही आ रही है नहीं आ रही, that's it. ये सारे काम आप नेसेसरी काम जो अमेंडमेंट पे करने चाहिए वो आप करेंगे और पूरे FS की ओवरऑल प्रेजेंटेशन को चेक करेंगे। और एक और काम करेंगे, क्योंकि आपको तो पता है ना ये FS, ये FS मार्केट में जा चुके थे, तो आप एक और काम ये करेंगे कि क्या मैनेजमेंट ने नेसेसरी स्टेप्स लिए उन लोगों को बताने के लिए, उन लोगों को बताने के लिए जिनके पास ये FS चले गए थे कि ये मसला हुआ है, इसलिए हम ये FS वापस री इशू करेंगे। देखो क्या लिखा हुआ, review the steps taken by the management to ensure that anyone in receipt of the previously issued financial statements together with the auditor's report thereon is informed of the situation. यानी उन सबको इस सिचुएशन का नोटिस चला गया। और जैसे भाई एनुअल जनरल मीटिंग का नोटिस जाता है ना 21 दिन पहले, तो वैसे ही फिर जैसे आपने ये नोटिस भेजा था और ये सारे FS वएफएस लगा के उनको चिपकाए थे, भेजे थे, अब उसी तरीके से प्लीज़ सुनिएगा, उसी तरीके से उन सबको इन्फॉर्म करो वापस से कि भाई ये मसला था, इस सिचुएशन के बारे में उसको अवेयर करो, क्योंकि मेरी रिपोर्ट उसके साथ लगी हुई है। I hope this is clear. आगे सुनिएगा, फिर वो बोलता है एक्सटेंड करिएगा audit procedures to the date of new audit report, क्योंकि अब आपने न्यू रिपोर्ट देनी है, तो न्यू रिपोर्ट देनी है तो मतलब क्या कि जिस दिन वापस से रिपोर्ट साइन करोगे उस दिन तक के वही वाले सारे प्रोसीजर सब्सिक्वेंट इवेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए वापस से परफॉर्म करोगे, क्योंकि हो सकता है कुछ और भी मिल जाए। वही कहानी, बस इसमें सिर्फ दो एडिशनल चीज़ें हैं। पहली चीज़ क्या कि भाई आप जो अमेंडमेंट्स हुई हैं उसके ऊपर वापस से चेक करेंगे उसको क्या अमेंडमेंट सही हुई है नहीं हुई है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ है कि those who are previously informed about the information, जिनके पास ये इन्फॉर्मेशन जा चुकी थी, क्या उनको हमने तमीज़ से ये बता दिया कि सिचुएशन क्या है, कि मैं अपने FS अमेंड करूंगा, रिपोर्ट नहीं दूंगा, सारी चीज़ आपको उसको बतानी है ताकि उसकी कंफ्यूजन दूर हो जाए। यानी उनको इन्फॉर्मेशन देनी है, उनको इन्फॉर्म करना है। सर इससे पहले वाले केस में इन्फॉर्म क्यों नहीं किया था? भाई मार्केट में FS गए नहीं थे। इससे पहले जो बच्चों हमने सिचुएशन की थी, जो एग्जाम्पल की थी, वो रिपोर्ट डेट के बाद था, but before the FS have been issued से पहले था। यानी मैं कह रहा हूँ FS इशू होने से पहले था, अब क्या FS इशू होने के बाद है। तो फिर मैं यही तो देखूंगा ना कि मैनेजमेंट के स्टेप्स को रिव्यू करूंगा, मैनेजमेंट ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं।
In order to make sure कि जो प्रीवियसली जिनके पास ये FS गए वो इन्फॉर्म हो जाएं कि भाई ये सूरत हाल है, ये सिचुएशन है। और फिर वही प्रोसीजर आपने वापस से परफॉर्म करने जो सब्सिक्वेंट इवेंट के लिए किए इस दिन तक जो हमने पहले देखा था। और आप फिर अपनी न्यू और अमेंडेड ऑडिट रिपोर्ट तब तक साइन नहीं करेंगे जब तक जो रिस्पॉन्सिबल हैं FS को साइन करने के लिए वो इसको साइन करके आपको दे दें, यानी वो ऑथराइज कर दें। बात समझ आ रही है? और फिर रिटन रिप्रेजेंटेशन भी इस दिन की वापस से ली जाएगी। I hope this is clear. अच्छा, फिर वो कहता है, मैंने आपके लिए बड़ी सिंपल कर दिया यहाँ पे, सेम एक्सेप्शन अप्लाई होती है वो लॉ रेगुलेशन वाली। अगर लॉ रेगुलेशन या applicable financial reporting framework management को अलाउ करता है कि अपनी अमेंडमेंट तक रिस्ट्रिक्ट रखे FS की अमेंडमेंट को, यानी सिर्फ जो चेंज हुआ है बस वो, यानी एक डिस्क्लोजर था तो उस पेज पे चेंज होगा, that's it, और कुछ पूरे FS री इशू, पूरे FS री साइन करवाने की कोई नीड नहीं है, सिर्फ अमेंडेड पेजेस पे साइन होंगे, that's it. तो भाई सही है। पर दोस्त विद गवर्नेंस को भी मना नहीं है लॉ रेगुलेशन के हिसाब से कि भाई आप सिर्फ अमेंडेड पेजेस पे साइन करें, और ऑडिटर को भी अलाउड है, not prohibited लिखा हुआ था, ऑडिटर को भी अलाउड है कि सिर्फ वो अपने प्रोसीजर्स रिस्ट्रिक्ट करेगा टू that amendment और कुछ भी नहीं करेगा। तो उसके अंदर आपके पास क्या ऑप्शन थे, या तो ऑडिटर डॉल डेटिंग करेगा जिसमें दूसरी डेट ये बता रही होगी कि मैंने अपने एक्सटेंडेड प्रोसीजर सिर्फ इस अमेंडमेंट पे रखे हैं, that's it, वो एक्सेप्ट फॉर, याद है मैंने रीड करके दिखाया था। दूसरी चीज़, या तो न्यू और अमेंडेड ऑडिट रिपोर्ट दो और फिर अदर मैटर के अंदर, अदर मैटर के अंदर या एम्फेसिस ऑफ मैटर के अंदर बता दो कि वो मसला क्या था, वहां पे रेफर कर दो सिचुएशन। पहली चीज़ ये हो गई। अच्छा आगे फिर वो बोलता ही है, ये बड़ी अहम बात है, बहुत अहम है, सुनिएगा, इसमें उसमें फ़र्क है। बोला the auditor shall include in new or amended audit report EOM or other matter referring to a note to the FS that more extensively discuss, यानी नोट को रेफर करेगा जो एक्सटेंसिवली डिस्कस करेगी reason for the amendment of the previously issued FS and to the earlier report provided by the auditor. यानी अब आप मैनेजमेंट को कहेंगे आप एक नोट डालें FS के अंदर, अगर वो नोट नहीं डालती तो अदर मैटर में बता देंगे, पर अदर मैटर में फिर आपको डिटेल बतानी पड़ेगी। पर अगर एम्फेसिस ऑफ मैटर डालता तो ये सारी डिटेल, सारी एक्सप्लेनेशन FS में आएगी। और FS के अंदर सुनिएगा, FS के अंदर उसको बताना इसलिए लाजमी है क्योंकि those who were previously given those financial statements, उनके लिए, हमारे लिए लाजमी हो जाएगा उनको ये बताना कि भाई ये मसला था, तो मैं एम्फेसिस ऑफ मैटर के जरिए उसको रेफर करूंगा और मैं बोलूंगा भाई जो पहले FS इशू हो गए थे वो उसमें मसला ये था और यहाँ यहाँ नेसेसरी अमेंडमेंट्स हुई हैं। तो ये सारी बातें कहाँ बताऊंगा सर, एम्फेसिस ऑफ मैटर के अंदर, क्योंकि एक बंदा जिसके पास वापस से फाइनेंशियल जाएंगे that person will have a clear idea of कि चल क्या रहा था, हो क्या रहा था।
बात क्लियर है? तो सर यानी इससे पहले जितने भी केसेस किए मैंने, जितने भी केसेस करवाए, उन तमाम के तमाम केसेस में आपने ईओएम या अदर मैटर सिर्फ तब देना था जब एक्सेप्शन अप्लाई हो रही थी, यानी ऑडिटर ऑडिट प्रोसीजर अप्लाई कर रहा था up to the extent of that amendment. इस केस के अंदर एम्फेसिस ऑफ मैटर या अदर मैटर लाजमी है, क्योंकि जिसके पास पहले ही FS जा चुके थे उसको आपको इन्फॉर्म करना है। तो आप मैनेजमेंट को कह के ये नोट डलवाएंगे जो क्लियरली एक्सप्लेन करेगा कि why financial statements are being reissued और पूरी सिचुएशन वहां बताएगा। और हम एम्फेसिस ऑफ मैटर में लिख देंगे as referred to in note X Y Z of the financial statements which describes in detail then why financial statements have been reissued and audit report thereon. तो हम ये सीधा सीधा लिख देंगे और फिर आखिर में लिख देंगे कि भाई our opinion is not modified in respect of this matter. I hope this is clear. खैर अब एक तो ये बात हो गई ना कि मैनेजमेंट मान जाए, FS इशू हो गए, वापस मंगवा ले, सब हो जाए। एक ये चीज़ हो कि अगर मैनेजमेंट नेसेसरी स्टेप्स नहीं ले कि वो इन्फॉर्म नहीं करे उन लोगों को जिनको FS मिल चुके हैं, पहला मसला कि भाई उन लोगों को इन्फॉर्म नहीं कर रही है जिनको FS मिल चुके थे, पहला मसला। और दूसरा अपने FS भी अमेंड ना करे। ऊपर क्या था, अभी सीखा कि FS इशू हो गए थे, मैनेजमेंट ने बोला यार हम बैठे हैं कोई मसले वाली बात नहीं, वापस मंगवा लिया FS। मैंने अमेंडमेंट पे काम किया, मैंने उनके स्टेप्स को फॉलो किया कि उन्होंने क्या स्टेप्स लिए थे in order to aware them जिनके पास ये FS जा चुके थे, ताकि उनको इशू पता लग जाए। क्लियर है? अब क्या केस है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स डेट गुजर चुकी है, इशुएंस की डेट है, इशुएंस की डेट, FS की इशुएंस की डेट गुजर चुकी है, मैनेजमेंट कह रही है जाओ मैं नहीं करती, वापस नहीं आएंगे FS, तो वापस नहीं आएंगे तो अमेंड भी नहीं कर रही FS, लॉजिकल सी बात है। आगे सुनिएगा, फिर उसने क्या कहा कि भाई फिर इस केस के अंदर ऑडिटर की जिम्मेदारी बनती है कि वो मैनेजमेंट को नोटिफाई करे और दोस्त विद गवर्नेंस को that the auditor will seek to prevent future reliance on the audit report. यानी मैं फिर कुछ एक्शंस लूंगा जिससे मैं ये मेक श्योर करूंगा कि कोई मेरी रिपोर्ट पे भरोसा नहीं करे, क्योंकि वो रिपोर्ट गलत है। क्योंकि अगर मेरे पास होती तो मैं अमेंड कर देता उस रिपोर्ट को। तो पहले मैंने नोटिफाई करना उसको। अच्छा, जब नोटिफाई किया और फिर भी डिस्पाइट सच नोटिफिकेशन वो नहीं मानते, तो फिर आप, फिर आप अप्रोप्रिएट एक्शंस लेंगे ये इंश्योर करने के लिए कि जिसके पास मेरी रिपोर्ट गई है उसको ये बात समझ आ जाए कि ये रिपोर्ट जो है वो गलत है और वो FS भी गलत है। I read करते हैं। The auditor shall take appropriate action to seek prevent reliance on the auditor's report. यानी फिर मैं नेसेसरी एक्शंस लूंगा, नेसेसरी क्या लूंगा, एक्शंस लूंगा कि ताकि लोग मेरी रिपोर्ट पर रिलायंस प्लेस ना करें। अब ये डिपेंड करता है, क्योंकि इसमें आयजा में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, बट ये डिपेंड करता है ऑडिटर के राइट्स के ऊपर कि भाई क्या उसके पास लॉ रेगुलेशन ने कितने राइट्स दिए हैं।
कि वो क्या क्या कर सकता है। Depends upon jurisdiction to jurisdiction कि वो क्या एक्शंस ले सकता है। पॉसिबल एक्शंस क्या हो सकते हैं भाई, वो आई कैप को रिपोर्ट करेगा, एस ई सी पी को रिपोर्ट कर देगा, that's it, अखबार में इश्तेहार दे देगा, ये कर सकता है। पर फिर भी अखबार में इश्तेहार देना, फिर सामने वाले को डिसक्रेडिट और डिसरिप्यूट करना है, वो भी डिपेंड करता है कि भाई क्या उसके पास लीगल राइट है, तो वो लॉ टू लॉ बेसिस पे वेरी करेगा। पर आप इस बात को समझें कि भाई सबसे पहले अगर मैनेजमेंट वापस नहीं मंगवा रही है या दो चार गवर्नर वापस नहीं मंगवा रही तो मैं नोटिफाई करूँगा, देखो यार फिर मैं जो करूँगा ना फिर मुझे नहीं बोलना। फिर जब मैंने इनको वार्निंग भी दे दी फिर भी कुछ नहीं हुआ तो फिर हम अप्रोप्रिएट एक्शन लेंगे in order to make sure कि कोई उसके ऊपर रिलायंस प्लेस ना करे। सर यहाँ पे आपका सबसेक्वेंट इवेंट खत्म होता है, अगली क्लास में हम इसके पास पेपर शुरू कर लेंगे जी। जज़ाकल्लाह।